हेलो दोस्तों, मेरे इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि अंजीर के पौधे जो हैं वो अंजीर से कैसे उगाए जाएं, लेकिन मैं पहले आपको रिज़ल्ट दिखा दूं। ये देखिए, ये पौधे उग गए हैं। देखिए, तो मैं पहले पौधे उगा के रिज़ल्ट दिखा रहा हूं ताकि आप मेरा पूरा वीडियो देखें और उगाने का तरीका देखें। और इसके बाद दोस्तों अंजीर जो fig होती है उसके फ़ायदे भी बता रहा हूँ। तो पहले आप रिज़ल्ट देख लीजिए। देखिए कितने सुंदर पौधे उगे हैं। तो मेरा वीडियो पूरा देखते रहिए दोस्तों। दोस्तों आज मैं आपको जो है अंजीर से, ये कच्ची अंजीर है दोस्तों, ये ड्राई अंजीर है। अंजीर मतलब fig होता है अंग्रेजी में। आज मैं आपको इसका पौधा लगाने की तरकीब बताऊंगा, जो ड्राई अंजीर होती है जो मार्केट में मिलती है। इस प्रकार से इसका पौधा लगाने के लिए आपको पूरी तरकीब डिटेल में बताऊंगा। देखिए दोस्तों, बहुत स्वादिष्ट होता है, बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं इसके। इसमें दोस्तों मिनरल्स होते हैं, फाइबर होते हैं, प्रोटीन होते हैं, विटामिन बी वन होता है, विटामिन बी टू होता है, calcium, iron, phosphorus, manganese, sodium, potassium, chlorine जैसे कई लाभदायक पोषक तत्व अंजीर में होते हैं। इसको आप घर पे लगा करके कच्चे जो फ्रूट के अंजीर है ये भी आप एक साल के अंदर प्राप्त कर सकते हैं, जिसका तरीका आज मैं आपको पूरा तरीका बता रहा हूँ। थोड़ा लंबा जा सकता है वीडियो, लेकिन आप मेरा पूरा वीडियो देखिए जिससे कि मैं आपको सही चीज़ें बता सकूँ। दोस्तों अंजीर के जो फ़ायदे होते हैं दोस्तों, वो वज़न घटाने के लिए होते हैं, यौन रोगों से जो छुटकारा दिलाता है ये ये कब्ज से भी छुटकारा दिलाता है, कॉन्स्टिपेशन जो होता है उससे छुटकारा दिलाता है, जो हड्डियों को भी मजबूत करती है दोस्तों, कोलेस्ट्रॉल को भी कम करती है, हार्ट को हेल्दी रखती है अंजीर, हृदय रोगों से बचाव करती है, कैंसर जैसी बीमारियों से भी बचाव करती है, डायबिटीज़ जो मधुमेह की बीमारी होती है उससे भी बचाती है दोस्तों। यह जो यूरिनरी प्रॉब्लम होती है दोस्तों, मूत्र संबंधी समस्या, उसको भी दूर करती है। और इसका सेवन जो है आँखों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो आज मैं आपको इसको उगाने का पूरा तरीका बता रहा हूँ, मेरा पूरा वीडियो देखिए। धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों तो अंजीर को आपको आप उगाना है तो उसके लिए ड्राई अंजीर जो है दोस्तों, इसके दो टुकड़े कर लीजिए। दोस्तों एक हाथ से वीडियो बनाता हूँ इसलिए थोड़ी सी तकलीफ़ है, एक हाथ से मुझे कैमरा पकड़ना पड़ता है। तो ये अंजीर के हमने दो टुकड़े कर लिए हैं दोस्तों।
ये देखिए, अब दोस्तों एक कटोरी में साफ़ पानी ले लीजिए और इसमें जो है ये अंजीर को भिगा दीजिए दोस्तों। ये ड्राई फ्रूट वाली अंजीर जो मार्केट में मिलती है, यही इस्तेमाल करना है। और इसको फिर आप 24 घंटे के लिए दोस्तों देखिए इसको भीगा हुआ छोड़ दीजिए दोस्तों। देखिए इसमें से बुलबुले निकल रहे हैं। यही इसके अंदर जो बीज होते हैं यही हमारे उगाने में सहायक होंगे। मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा दोस्तों, पूरा स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा। अगर आप सही ढंग से नहीं देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो जाएगी। फिर आप कहेंगे कि मेरे पौधे नहीं उगे। तो आपको मैं विथ रिज़ल्ट जो है दोस्तों ये दिखाऊंगा। तो आप मेरा पूरा वीडियो देखिए, मैं आपको पौधे भी दिखाऊंगा इसके। तो आपका मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो मेरा चैनल लाइक करिए दोस्तों। तो इसको 24 घंटे के लिए छोड़ दीजिए। तो दोस्तों ये है हमारी 12 घंटे जो भिगाई हुई अंजीर। दोस्तों अंजीर जो होती है इसके seeds जो होते हैं हमने भिगाया इसलिए कि seeds आसानी से निकल जाएं। ये देखिए इसके अंदर ये जो दाने हैं, देखिए अच्छे से, ये देखिए ये दाने ही seeds हैं दोस्तों, यही जर्मिनेट होकर पौधे बनते हैं। देखिए तो दोस्तों हम इसको थोड़ा सा रब कर लेंगे जिससे कि ये seeds इसमें जो चिपके हुए हैं वो बाहर निकल जाएं। मेरा पूरा वीडियो देखिए तरीके से, जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ उसी तरीके से आप करिए, जिससे आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। ये देखिए पूरा इसको रब कर लीजिए, इसके गूदे में से जो है seeds निकल के पानी में आ जाएं दोस्तों। ये देखिए ये गूदा जो निकल गया है इसे अलग कर दीजिए। अब इसका भी जो है इसी प्रकार करिए। इसके seeds पूरे अलग कर लीजिए। ये देखिए इसमें से भी seeds अलग हो गए हैं। इसमें अब नीचे में seeds आ गए हैं दोस्तों। अब दोस्तों हमको करना यह है कि एक बड़ा बर्तन लेना है, जैसे कि मैंने ये लिया है। इस पर आप ये पानी डाल दीजिए। देखिए इसमें नीचे ये seeds दिख रहे हैं दोस्तों। अब इसमें आप थोड़ा सा पानी और ले लीजिए।
अब पूरा इसमें डाल दीजिए दोस्तों। अब देखिए इसमें देखिए दोस्तों, नीचे ये पूरे seeds हैं हमारे पास में। तो दोस्तों seeds जो है हमारे, ये अब इसकी तली में बैठ गए हैं तो इसका जो पानी है वो कटोरी में फिर से अलग कर लीजिए, धीरे से अलग कर लीजिए, जिसमें इसका गूदा जो है वो पूरा बाहर निकल जाए। अब देखिए हमारे पास सिर्फ seeds बचे हैं दोस्तों, ये देखिए बारीक पूरे seeds दिख रहे हैं आपको। ये यही अंजीर के seeds हैं जो जर्मिनेट होकर पौधे में बदलेंगे। तो दोस्तों ये साइड में जो है ये गूदा थोड़ा बहुत रहने दें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अभी दोस्तों इसमें एक गिलास पूरा पानी आप डाल दीजिए। मैंने अभी आधा गिलास डाला है। अब दोस्तों इसके बाद में हमें एक गमला लेना है जिसमें हमें सॉइल रखनी है जो वेल ड्रेनेज हो, जैसे कि मैंने ये लिया है। ये देखिए इसके नीचे मैं प्लेट इसलिए रखी कि इसमें से वेल ड्रेन सॉइल है, जब पानी बहेगा तो पूरा गिर जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों उसके बाद में जो हमने ये seeds तैयार किए हैं इसको थोड़ा सा खोल लीजिए और इसको आप इसमें डाल दीजिए दोस्तों। इसको थोड़ा सा आप इसमें लेवल कर दीजिए ताकि seeds के ऊपर में थोड़ी मिट्टी आ जाए। दोस्तों अंजीर को जो भिगाना है बारह घंटे से ज़्यादा नहीं भिगाना है, नहीं तो ये seeds ख़राब हो सकते हैं। मैं आपको इसका विथ रिज़ल्ट दिखाऊंगा दोस्तों, पौधे उगे हुए। इसको थोड़ा सा बराबर कर दीजिए हाथ से। इसमें मिट्टी कम रखिए दोस्तों, इसीलिए कि जब ये पौधे थोड़े बड़े होंगे तो हमें इसमें मिट्टी डालनी पड़ेगी और ताकि पौधों की जड़ और मजबूत हो सके, पकड़ मजबूत हो सके। तो अंजीर जो है fig उगाने का ये तरीका जो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत आसान तरीका है, जिससे आप घर पर ही अंजीर उगा सकते हैं।
अपने किचन garden में या अपने garden में अंजीर उगा सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये नीचे से पानी बहना चालू हो गया है। लगभग पाँच से सात मिनट में इसका पानी जो है पूरा ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, मेरा वीडियो देखते रहिए, मैं उगा हुआ अंजीर का आपको और दिखाऊंगा। दोस्तों, ये देखिए, ये fig के अंजीर के जो प्लांट्स हैं वो उग गए हैं। ये जब पाँच छः इंच के हो जाएंगे तो मैं इनको ट्रांसप्लांट करूंगा। उसके बाद का वीडियो मैं फिर आपको दिखाऊंगा। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखिए, आपको अंजीर के फ़ायदे बताऊंगा। अंजीर जिसे अंग्रेजी में fig भी कहते हैं, तो fig के जो बेनिफिट्स हैं या अंजीर के जो बेनिफिट्स हैं आपको बताऊंगा दोस्तों। तो पहले सबसे पहले जान लें दोस्तों अंजीर क्या होती है दोस्तों। तो अंजीर जो है एक प्रकार का फल होता है जो कि 10 से 15 मीटर बड़े पेड़ में और छोटे जो बोनसाई पौधे हैं उसमें भी लगता है दोस्तों। इसके देखिए ये ग्रीन फल होते हैं ये ऐसे, और जो ड्राइड अंजीर जो है ड्राई फ्रूट के रूप में मार्केट में मिलती है वो ऐसे रस्सियों में बंधी हुई इस प्रकार मिलती है दोस्तों। अपने नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों आपको घर में उगाने का तरीका बताऊंगा। ये ड्राई अंजीर से आप घर में भी पौधे उगा सकते हैं और कच्ची अंजीर जो है घर पे भी खा सकते हैं एक साल के अंदर अंदर। इसके बहुत सारे अच्छे अच्छे तरीके हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं जो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूँ जो वो अंजीर जो आपको घर में खाते हैं आप, चाहे वो फ्रूट के रूप में हो चाहे ड्राई फ्रूट के रूप में हो, उसका कैसे फ़ायदा लें और ज़्यादा से ज़्यादा आपको कैसे फ़ायदा हो, वो तरीका आज मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। तो सबसे पहले हम कच्ची अंजीर के फ़ायदों के बारे में जान लें दोस्तों। दोस्तों अंजीर जो होती है वो एक अत्यंत स्वादिष्ट फल होता है। इसमें दोस्तों स्वास्थ्य लाभ के लिए जो है मिनरल्स होते हैं, खनिज होते हैं, जितने भी विटामिन्स होते हैं, फाइबर्स होते हैं। इसमें vitamin B one, vitamin B two, calcium, iron, phosphorus, इसमें कई प्रकार की चीज़ें होती हैं दोस्तों। दोस्तों अंजीर खाने के जो फ़ायदे हैं, अंजीर का जो है वज़न घटाने के लिए इसका यूज़ किया जा सकता है। इसमें जो है आप फ्रूट जो खा सकते हैं या जो ड्राई अंजीर जो मार्केट में आसानी से मिलती है दोस्तों, इसको आप रात में गर्म दूध में भिगा करके रख दें और अच्छे से उबाल लें दोस्तों। और उसके बाद में सुबह जो है उस अंजीर को खा लें और उसके ऊपर से दूध पी लें दोस्तों, तो आपको वज़न घटाने में सहायक होगा। लेकिन अगर ज़्यादा मात्रा में आप इसका सेवन करेंगे तो ये उल्टा असर करता है दोस्तों, ये वज़न भी बढ़ाने लगता है।
दोस्तों, उसके बाद ये जो है यौन रोगों के उपचार के लिए भी बहुत ज़्यादा फेमस है दोस्तों, पुराने ज़मानों में दोस्तों, और आज भी अंजीर को जो है कच्चे दूध में भिगा करके सिर्फ सुबह वो अंजीर को खाने से यौन शक्ति बढ़ती है दोस्तों, फर्टिलाइजेशन की क्षमता बढ़ती है और जो बांझपन है, नपुंसकता और बांझपन भी दूर होता है। इससे इनफर्टिलिटी की जो प्रॉब्लम्स हैं वो दूर होती हैं दोस्तों। दोस्तों, अंजीर जो है कच्चा हो या ये ड्राइड अंजीर जो ड्राई फ्रूट के रूप में है, ये अंजीर जो है आपको जो है दोस्तों कोलेस्ट्रॉल को भी कम करने में मदद करता है, ये कब्ज से भी छुटकारा दिलाता है, कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है। अंजीर जो है बोन्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, हार्ट अटैक से प्रिवेंट करता है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आगे आपको और बहुत सारी चीज़ें बता रहा हूँ, मेरा पूरा वीडियो देखते रहिए। अंजीर जो है कैंसर जैसी बीमारियों को भी दूर करता है, दूर रखता है। अंजीर के डेली सेवन से जो है आपको ये सब बीमारियाँ दूर रहती हैं। ये जो है आपको शुगर की जो बीमारी होती है, डायबिटीज़ जो होती है, उससे भी बचाता है दोस्तों। दोस्तों अंजीर का सेवन जो है आँखों के लिए भी फ़ायदेमंद है और अंजीर जो है गले के दर्द से भी राहत दिलाता है दोस्तों। तो इसके अलग-अलग प्रकार के कई प्रकार के नुस्खे हैं जिसका हम उपयोग करते हैं। दोस्तों आज मैं आपको एक अंजीर दिखा रहा हूँ काट के, इसका पौधा कैसे लगाएंगे ये देखने के लिए। तो आज मैं आपको अंजीर का पौधा लगाने की विधि बताऊंगा, मेरा पूरा वीडियो देखते रहिए दोस्तों। तो देखिए ये अंजीर है जो, इसको मैं काट के दिखा रहा हूँ दोस्तों आपको। देखिए अंदर से ये अंजीर कितनी प्यारी और स्वादिष्ट होती है दोस्तों। ये देखिए इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर मिनरल्स होते हैं दोस्तों। तो आज मैं आपको जो है दोस्तों ड्राई अंजीर से जो है आपको बीज लगाने का, पौधा लगाने का तरीका बताऊंगा जो आप घर पे ही लगा सकते हैं। तो अंजीर के जो मैंने बेनिफिट्स बताए दोस्तों, इसका एक वीडियो मैं अलग से डाल रहा हूँ और इसका जो पौधा लगाने का वीडियो है वहाँ फिर से डालूंगा दोस्तों। धन्यवाद।